जय गुरुदेव। मैं Amit Kumar, संस्थापक एनजीओ अमित कंप्यूटर जनसेवा फाउंडेशन चतरा और कंप्यूटर संस्थान अमित कंप्यूटर एजुकेशन चतरा। मैं Art of Living परिवार को धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि हमें हर मुश्किल परिस्थिति से कैसे निकलना है ये हमें Art of Living परिवार ने सिखाया है। मैं चतरा जिला के दीपक सर को और विकास सर को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, जिन्होंने Art of Living प्रोग्राम में हमें शामिल होने का मौका दिया और वहाँ से मैं बहुत सकारात्मक चीज़ें सीखकर अभी समाज में कार्य करने के लिए सक्षम हो पा रहा हूँ। मैंने कोरोना काल में लगभग बाईस हज़ार ज़रूरतमंद लोगों को स्व स्वतः स्वेच्छा से भोजन कराया और आठ हज़ार लोगों को मैंने सैनिटाइज़र वितरित किया। इसी के साथ मैं बारह हज़ार मास्क का भी वितरण किया। ये सारी कार्य करने को, ये सब चीज़ें करने को हमारे अंदर प्रेरणा कहाँ से आई, मैं बताना चाहूँगा। यह प्रेरणा हमें Art of Living परिवार से मिला। किसी का दुख का अनुभव होना यह कहाँ से मिला? कोई जब दुख में है, वो दुख अगर आपके ऊपर बीते कैसा महसूस होगा, ये सब चीज़ें हमें Art of Living परिवार ने हमें दिया। मैं इस परिवार से एक और चीज़ सीखा हूँ कि जब भी मैं नेगेटिव मोड में जाता हूँ, जब भी मैं डिमोटिवेट होता हूँ, तो मैं उस प्रोग्राम का एक पार्ट मिला हमें, वो पार्ट है ना किसी के अभाव में जियो, ना किसी के दबाव में जियो। इंसान अगर बहुत अच्छे कार्य करना है तो खुद अपने स्वभाव में जियो, क्योंकि आपका अपना स्वभाव दुनिया को बदल देने में सक्षम है। मैं पूज्य गुरु श्री श्री रविशंकर जी को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपका संस्कार हमें प्राप्त हुआ और मैं समाज में सकारात्मक कार्य करने में सक्षम हो रहा हूँ। इन्हीं सब संस्कारों को मैं धरातल पर लाने के लिए और जो सकारात्मक चीज़ें हैं उसको हर जन जन तक पहुंचाने के लिए मैं अपने पंचायत से मुखिया पद हेतु चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहा हूं। और मैं चाहता हूं जो दर्द, तो मैं इस अनुभव को हर जन जन तक शेयर करना चाहता हूं, जिसके लिए मैं मुखिया पद का चुनाव लड़ रहा हूं। और मुझे पूर्ण विश्वास है अगर गुरु की कृपा होगी तो मैं स्वयं या मैं उस जन जन तक जाऊंगा और सकारात्मक चीज़ें जो समाज में कुरीतियां हैं उसको बदल देने में सक्षम हो पाऊंगा। जय गुरुदेव।